साथियों, आज टेलीकॉम सेक्टर में जो कुरांती देश देख रहा है, वो इस बात का सबूत है कि अगर सरकार सही नियत से काम करे, तो नागरीकों के नियत बदलने में देर नहीं लगती है। तू जी की नियत और फाईव जी की नियत में यहीं फर्क है। देर आए दुरस्त आए। भारत आज दुनिया के उन देश्व में हैं जहां डेटा इतना सस्ता है। पहले वन जी बी डेटा की किमत जहां तीन सो रुपिय के करीब होती थी, वहीं आज वन जी बी डेटा का खर्च केवल केवल दस रुपिय तक आ गया है। आज भारत में महिने भर में एक व्यक्ति मोबाई पर करीब करीब एवरेज 14 जी बी डेटा इस्तेवाल कर रहा है। 2014 में इस 14 जी बी डेटा की किमत होती थी करीब करीब 4200 रुपिय प्रति महिना, 4200 रुपिया। आज इतना ही डेटा 1700 रुपिय या जादा से जादा 1500 रुपिय में मिल जाता है। यानि आज गरीब के मद्दमबर के मोबाईल डेटा के करीब करीब 4,000 रुपिय हर महिने बतरा है उसके जेब में। हमारी सरकारे के इतने सारे प्रयासों से भारत में डेटा कीमत बहुत कम बड़ी हुई है। ये बात अलग है। 4,000 रुपिय बचना कोई छोडी बात नहीं हर महिना। लेकिन जब मैं बता रहा हूं तब आपको धैन माया क्योंकि हमने इसका होहला नहीं किया। विज्यापन नहीं दिये। जूटे जूटे बड़े गबगोडले नहीं चलाए। हमरे फोकस किया कि देश के लोकों की सहुलियत बड़े, ease of living बड़े।